नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपना चैनल और Study पे। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में class-10th chapter है निर्देशांक ज्यामिति, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं AP। AP तो हो गया शॉर्ट, इसका इसका फुल फॉर्म होता है ए से होता है एरिथमेटिक, पी से होता है प्रोग्रेशन, यानी arithmetic progression यानी निर्देशांक ज्यामिति के महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि बोर्ड एग्जाम में हर बार रिपीट होता है। इसलिए हम यहाँ पर बहुत ही सिंपल तरीका आपको समझाने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन देख सकते हैं, AP यानी arithmetic progression दिया है दो कमा सात कमा बारह डॉट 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 का दसवां दसवां पद हमको ज्ञात करना है। अगर आप class-10th में होंगे ना तो आपको इस क्वेश्चन के बारे में पता होगा। AP में ये दिया है, ये डॉट डॉट दिया है, उसका दसवां पद ज्ञात करना होता है। तो दसवां पद ज्ञात करने के लिए हमको क्या पता होना चाहिए? तो दोस्तों दसवां पद हमको ज्ञात करना है, तो दसवां पद ज्ञात करने के लिए हमको ए ज्ञात होना चाहिए, यानी पहला पद जो होता है ना ए, उसको हमको पता करना होता है। और दूसरा शर्त क्या है कि आपको डी का मान पता होना चाहिए। डी को, डी किसको बोलते हैं? सार्व अंतर। जो सभी संख्याओं में अंतर होता है आपस में उसको बोलते हैं सार्व अंतर, जिसको हम पदांतर भी बोलते हैं, यानी सार्व अंतर। और यहाँ पे पहला पद, ये दोनों पता होगा ना तो आप दसवां पद निकाल सकते हैं। तो पहला पद हमारा क्या होता है, तो AP में ये जो दिया है ना दो पहले, तो ये पहला है ना, तो इसको हम पहला पद बोलते हैं, यानी ये होगा सॉल्यूशन लिखेंगे यहाँ पे, ए का मान हो जाएगा हमारा दो, यानी कि ये क्या है, पहला पद है। अब हमको और क्या पता होना चाहिए, डी का मान। डी मतलब सार्व अंतर। सार्व अंतर कैसे निकालते हैं, तो डी बराबर होता है, यानी सार्व अंतर बराबर होता है, यहाँ पे लिखेंगे डी बराबर A two minus A one, यानी ये पहला पद जो है मान लीजिए कि ए वन है, दूसरा पद ए टू है, तीसरा पद ए थ्री है। तो हम क्या करेंगे, A two minus A one, यानी दूसरे पद माइनस करेंगे पहले पद। यहाँ भी आप अगर तीसरे पद में से भी दूसरे पद घटा देंगे तो भी आंसर उतना ही आएगा। तो सात में से दो घटाएंगे यानी A two minus A one करेंगे, तो देख सकते हैं यहाँ पे डी बराबर हम लिख देते हैं A two minus A one. तो ए टू यानी ए वन ए टू ये है ना सात, तो सात और माइनस ए वन का मान क्या है, दो है, तो दो लिख लेंगे। सात में से दो घटाएंगे तो आपका यहाँ पर पाँच आ जाएगा। ये क्या है, डी का मान, यानी हिंदी में उसको बोलते हैं सार्व अंतर, यानी सभी में आपस में अंतर यही रहेगा। देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप बारह में से सात घटाएंगे तो सात पाँच बारह होता है, और फिर सात में से दो घटाएंगे तो पाँच और दो सात होते हैं, यानी बीच में जो सर्वांतर जो है ना, बीच में अंतर जो है पाँच का है। तो इसीलिए हम सार्वांतर यानी डी का मान जो होता है ना, वो हम यहाँ पर A two minus A one करके यहाँ पर निकाल लिए हैं।
तो ए का मान पता हो गया, डी का मान पता हो गया। अब हमको दसवां पद निकालने में कोई दिक्कत नहीं होगा। ये हमने ए का मान और डी का मान क्यों निकाला, क्योंकि एक सूत्र होता है। सूत्र क्या होता है, तो दसवां पद निकालने के लिए सूत्र होता है। यहाँ पर लिखेंगे दसवां पद बराबर दसवां पद है यानी दस है ना, तो सबसे पहले फॉर्मूला होता है ए प्लस दसवां पद है तो दस में से कम करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो दस में से एक कम करेंगे तो नौ हो जाएगा, यानी नौ और उसके साथ लग जाएगा डी जो कि सार्व अंतर है। अगर यहाँ पर आपको बारहवां पद निकालना हो तो क्या हो जाएगा, ए प्लस ग्यारह डी, यानी यहाँ पर जौन पद निकालना है ना, जो पद उससे एक कम और उसमें डी लगा देंगे। नौवां पद निकालना हो तो ए प्लस आठ डी, इसी तरीका से आपको करना है। तो पहला पद यानी ए का मान हमारा क्या है, दो है, तो उसके सामने हम दो लिखेंगे, प्लस है तो प्लस, नौ है तो नौ लिखेंगे। अब नौ तो हमने लिख लिया, लेकिन डी का मान कहाँ है, तो डी का मान हम यहाँ पर निकाल रहे हैं। ये सार्व अंतर जो होता है ना, डी का मान होता है क्या है, पाँच है, यानी हम यहाँ पर नौ डी है ना, तो नौ गुने डी यहाँ पर कर सकते हैं ना, तो नौ गुने पाँच कर सकते हैं। अब यहाँ पर दो प्लस नौ पंज होता है पैंतालीस, और दो में पैंतालीस जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा सैंतालीस, और यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है सैंतालीस, और यही है हमारा दसवां पद। यही क्या है, दसवां पद, और यही हमको ज्ञात करना था। हमारा फाइनल आंसर आ चुका है। देख सकते हैं कितना आसान तरीका से हमने इसको सॉल्व कर लिया। आपको एक क्वेश्चन दिया रहेगा और उसमें मान लीजिए दसवां पद, बारहवां पद, कोई भी पद निकालना हो तो सबसे पहले सूत्र क्या है, ये मतलब मान लीजिए दसवां पद निकालना है तो ए प्लस नौ डी, यानी ए का मान और डी का मान पता होना चाहिए, तभी जाकर आप कोई भी पद निकाल सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा कैलकुलेशन करना है और फाइनल आंसर आपका आ चुका है। तो I hope कि इस वीडियो के माध्यम से class-10th का ये क्वेश्चन सॉल्व करना सीख गए होंगे, जो कि महत्वपूर्ण है। दो से तीन नंबर का हर बार ये एग्जाम में पूछता है और रिपीट रिपीट भी करता है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए ताकि आपके माध्यम से आपका दोस्त भी सीख सके। तो चलिए मिलते हैं किसी, किसी और वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो। मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में।